पड़ाने जा रहे हैं दोघ रर्वाले रियाग रेक समिकरण योग्म का ग्राफिव विदि से हल इस प्रकार से कीसे हल करते हैं तो इसके कुछ प्वैंट हैं वो हम आपको नोट करवा देते हैं जैसे हम देखते हैं कि दो चर वाले रहकिक समिकरण योगिम का जो ग्राफीय विझी से हल है वो किस परकार से करेंगे और जो उसके हल का अस्टित्फ है वो किस परकार का होगा और गिराब जो दो चरो वाले रैकिक समिकरण योगमसी जो रेखाएं बनेंगी उन रेखाओं का ब्याबार कैसा होगा उनके ब्याबार पर हम दो बात कर लेते हैं और हम बात कर लेते हैं उनके हल पर यानि कि उनके सोलूशन का जो अस्तित्व है वो कैसा होगा एदोतिय होगा या फिर एकरिमित रूप से अनेक हाल होंगे इन पर हम बात कर लेते हैं और इनको यहां लिखकर भी आपको बटा देते हैं तो जैसे मैं फर्स्ट पॉइंट यहां पर लिखता हूं तो फर्स्ट पॉइंट अपना हो जाता है कि जब दो रेखाएं एक दूसरे को पिरत दो रेखाएं पिरतिचेद करती हैं जब दो रेखाएं पिरतिचेद करेंगे एक दूसरे को दो रेखाएं पिरतिचेद करती हैं करती हैं तो समीकरण जो योगम होगा समीकरण योगम समीकरण योगम काल किस फिर करका होगा समीकरन युगम का हल होगा एदोतिय एदोतिय जैसे एदोतिय हल यानि कि इसे हम कह सकते हैं यूनिक स्योलुशन कि चॉलुशन हमें फ्राप्त होगा यानि कि जब दूरेखाएं एक दूसरे को करेंगी काटेंगी तो उनका जो हल निकलके आय को उनिक solutions यह उने क्या होता है एक ही आएगा यह तो चार आए पांच आए दस आए जितना भी आए एक ही आएगा यह थो इसके जैसा कोई नहीं तो मैं आपर रेखाए में बना देता हूं जैसे यह दो रैक हाए हैं और ये एक दूसरे को पिर्तिछेट कर रही हैं तो इसके अलावा आए और कहीं पर भी टुच्ट नहीं होंगी तो आप देख सकते हैं ह्श्में एक ही अल आयगा इसका weaker क्योंकि एक ही क्या करेंगी एक दूसरे को टॉच्ट करेंगी तो इसका का में अगया पुड़ते की जब रिखाएं शकषा कि जब रेख़ाएं एक दूसरे के समांतर हो पेड़ेलल जैसे ट्रेंट की ञोडरी प þरीपरी वह होती है वह होती है एक्दम एक दूसरे के समांतर यही घुल को है घंडे रेखाएं कहते हैं तो हम लेखेंगें कि दो रेखाएं समांतर हो एक दूसरे के दो रेखाएं कि दो रेखाएं कैसी हो समांतर हो या फिर मैं लेख सकता हूं कि समांतर रूप में हो कैसे भी लेख लो दो रेखाएं समांतर हो तो जो समीकरन योगम का हल होगा वो कैसा होगा समीकरन योगम का हल हमें यह याद करना है कि इन तीनों कंडिसनों में समीकरन योगम का हल कैसा होगा तो इसे थोड़ा मैं और ऐसे कर देता हूँ ताकि याम में से लेख सबूँ कैसा होगा समी करन योग्म का कोई हल नहीं होगा कोई हल नहीं होगा क्योंकि जो रेखा है यह एक दूसरे को कहीं पर भी टच नहीं कर रहे तो कोई points नहीं आगा और कोई solution नहीं होगा तो एक दो और एक पॉइंट और वचा है तीसरा वाला जब रेखाएं एक दूसरे के क्या हो सॉरी समपाती हो यानि कि यह रेखा यदि इसके उपर आजाए तो कितने हाल होंगे तो यहाँ पर मैं लेखता है थार्ड पॉइंट जो लेखता हूं वो लेखता हूं मैं कि दो रेखाएं कैसी हो दो रेखाएं संपाती हो या फिर रेखाएं संपाती हो तो समी करन योगम का हल कैसा होगा समीकरन योगम का हल कैसा होगा यह होगा डिपेंडेंस यह होजाएगा डिपेंडेंस डिपेंडेंस का मतलब होता है एक परिमित रूप से अनेखल जैसे हम देखते हैं कि दो लाइन ले लेते हैं आपर तो दो लाइन एक दूसरे के ऊपर इस तरह से आ गई हैं यह एक दूसरे के ऊपर रहे हैं यहां पर अनेख बिंदू है तो इसका जो इसके सोलिशन होंगे वह क्या होंगे एपर मित रूप से अनेख होंगे अब दोबारा से इसको देखिए ध्यान से देखिए अच्छे तरह से समझे हम पढ़ रहे हैं दो तरवाले रैकिक समीकरन य जो लेनियर एक्वेशन है उसका सोलिशन फाइंड आउट करेंगे उससे पहले हम क्या करते हैं कि इसके कुछ पढ़ लेते हैं कि जो दो चरवाले रैकिक समीकरन से जो रेखाएं बनेंगी और रेखाओं का ब्यावार है वो किस तरह का होगा और उनका हलका अस्टित्प है ये एक दूसरे को प्यूश्य techno परती चेदआ करेंगी ग्राप में जब ग्राप में हम ग्राप बना देंगे वहां पर लेखाएं एक दूसरे को प्रती से कर रही हैто तो वहां पर जो अलोगा वह यहां पर हम देखते हैं कि यह जो रेखा योग में दिये हुए हैं दो रेखा योग में दिये हुए हैं इनका व्यापक रूप है वो इस तरह का होगा यानि A1X पिलस B1Y पिलस C1 वरावर 0 और सेकंडे जो होगा A2X पिलस B2Y पिलस C2 वरावर 0 यह A1 A2 हो जागा B1 B2 हो जागा और C1 नहीं है तो उसकी बेलू 0 हो जागी और इसमें यह C2 है तो इस पिरकार से जो में इसन यह किया गया है हम इनकी बेलू यहां पर इनके नीचे पूट करते जाएंगे और इसके बाद हम अनपातों की तुलना करेंगे और ग्राफ यह निरूपन देखेंगे और पीज गणितिया निरूपन देखेंगे कि किस प्रकार का आएगा इससे पहले हमने दो-चरोवाले जो रियखिक समीकरण होते हैं बंदी है और उनके अहल क पर मित्रूप से अनेखल होगे उन पर हमने बात की तो अब ज्यान से देखिए हम इनकी वैलू किस तरह से यह पर पूट करते हैं तो देखिए यहां पर है एक वैलू कितनी है एक है और इसकी वैलू कितनी है तीन है क्योंकि इसका जो कॉपिसेंट गुणांख हो रही है वही इसकी वैलू होगी B1 upon B2 कितना हो जाएगा minus 2 upon 4 इधर हो जाएगा C1 upon C2 तो C1 तो है नहीं तो इसकी value 0 मान लेंगे 0 upon minus 20 इस तरह से इन 3ों को लिख देंगे तो इसकी हो जाएगी 2 बटा 4 इसकी हो जाएगी 3 upon 6 और इसकी हो जाएगी minus 9 upon minus 18 इसी फिरकार इसकी लिखेंगे तो 1 by 2 2 by 4 और यह हो जाएगी minus 4 by 12 और यह minus का ही है तो यहाँ हम अन्तपातों की तुलन करते हैं तो देखते हैं कि 1 वटे 3 है लेकिन जम 4 में किसका बाग देंगे 2 का तो क्या हैगा यह 1 वटा 2 हो जाएगा minus का जो इसके बरावर नहीं है और यह हो जाएगा 0 28 यह 0 हो जाएगा अर्था यह बरावर नहीं है तो हम यह क्या लगेंगे A1 upon A2 is not equal to B1 upon B2 और इस फिरकार की जब condition बनती है तो जो रेखाएं कैसे होंगी पिरतिचेद करती होई रेखाएं और जो बीज गनिती है निरूपन होगा वो कैसा होगा इसका होगा A2 ती हल A2 ती हल हल हमें इसका प्राव्त होगा अब हम इसको देखते हैं तो यह 2 वटा 4 है 3 वटा 6 है यानि जो 4 में 2 कबाग देंगे तो यह कड़ जागा 1 वटा 2 जागा और यह 3 वटा 2 जागा माइनस माइनस कड़ जागा और 9 वटा 1 वटा 2 जागा यानि A1 अपन A2 बरावर B1 अपन B2 बरावर C1 अपन C2 इनकी वेलू समान आ रही है तीनों बरावर आ रहे हैं तो हम क्या कहेंगे हम यहाँ पर लिख देंगे कि A1 अपन A2 बरावर B1 अपन B2 बरावर C1 अपन C2 और इस फिरकार की कंडिशन जवाब को कहीं देखें कि तीनों बरावर हो तो यह कैसे होंगे यह हो जाएंगे संपाती प्यान लगेंगे कि संपाती रेखाएं रेखाएं कैसी है मैं संपाथी त्रेहा लिगें कि संपाथी रेखांगई संपाथी रेखां को कैसा लोगा आ परिम्ट है अनेखल आ परिम्मत कि रूप से अनेख रोंगे कि दिदेन गाते हैं नश्थाल आ लेकिन यह क्या हो जांगा एक वठाधीं हो जाएगा इसलिए इसका क्या लेखेंगे A1 upon A2 बराबर B1 upon B2 is not equal to C1 upon C2 तो इस इस्तिती में क्या होगा कि जो रेखाएं वो कैसी होंगी समांतर होंगी तो हम यहां लेखेंगे समांतर रेखाएं समांतर रेखाएं समांतर रेखाएं हो चुकी है और यहां पर क्या आएगा कोई हल नहीं No solution कोई हल नहीं यहां पर आएगा कोई हल नहीं यहां पर आएगा unique solution यहां पर आएगा परिमित रूप से अनेक हल और यहां पर आएगा कोई हल नहीं यानिकि no solution तो इस प्रकार यह प्रतिचेद करती हुई रेखाएंगे, यहाँ पर यदि ये condition बनेगी तो यहाँ पर आएंगी समपाती रेखाएं और ये condition बनेगी तो यहाँ पर आएंगी समांतर रेखाएं और इस प्रकार से इस सब को हमने देखा है कि जब A1 upon A2 is not equal to B1 upon B2 इस प्रकार के condition आती है तो रेखाएं कैसे होंगी प्रतिचेद करती हुई रेखाएं होंगी और एदुतिय रूप से क्या होगा एक ही अल होगा यह जब रेखाएं तीन बराबर हों तो क्या होगा समपाती देखाएं होंगी और पर्मित रूप से अनेक हल होगा और यह क्या होगा एवन अपन एटू वरावर वीवन अपन बीटू इस नौट टेखाएं होंगी और इनका कोई हल नहीं होगा यह जांच किजिए कि समीकरण योग में यह संगत है यदि ऐसा आया तो उन्हें समीकरणों की 22999 नकाल लेते हैं तो हम इनकी पहले निकालते हैं इसके बाद उस बेलियू को फूट करते हैं किसमें मारें घ्राफि में ग्राफ बना के और उसे पर बेलियू फुट करें इन वाली एक्षानमारी की जो बैल आईगी दो जो हल भी है सकते हैं जो से बैलियू निकाल लेते कि पहले हम यहाँ लिकलेते हैं, और इधर लिकलेते हैं, अब हम यहाँ पर इनकी क्या निकालेंगे, बेहां, तो देखिए इधर ध्यान से, यहाँ पर मैं kolum बना लेता हूँ, कितने, 3, चंण क्योंकि हमें 3 बेहां तो हम क्या करते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर Y की value पुट करके और X की value automatic आ जाएगी हम यह यहाँ पर च्छले एक्स की value आटोमेटिक निकल के आएगी जैसे मैं यहाँ पर सबसे पहले Y की value पुट करता हूँ 1 तो मैं यहाँ पर 1 लिग देता हूँ यह लिख दिया है नै 1 द्यान से देखिए और समझिए जब मैं वाई की वैलू एक पुट कर रहा हूं तो मैं वाई को अटा आगे क्या लेखूंगा एक लेखूंगा तो देखिए अब मैं लिखता हूं यहाँ पर एक्स बराबर 6 माइनस वाई की जगह लेखूंगा एक और जब 6 में से 3 चला जाग देखिए वाई की वैलू क्या रख देते जिस से फस्ट वैलू प्राप्त हूं है ऑब हम क्या करते हैं जीरो और 7 को जीरो से बुना करेंगे तो क्या हो जागा जीरो और इधर 6 बचेगा क्योंकि 6 में से 0 जाए जागा तो 6 बचेगा तो 6 हो जाएगा अब 2 वैलू से हम नि पर कितना दो रखते हैं तो 3aisia हो जाएगा यदि हम यहां पर रखते हैं कितना नइचे है और तो टो हम और उने 6 चह मैंसे 6 गया तो 0 बचा तो हम य कि बाइ की वेलू कितना है कि बाइस जीरो कैसे आई यहां पर रोजाएगा 3 and 2 य यह हो ज्याएगा 6 मैंस 6 और यह जीरो हो जाएबा तो देखिए जब हमने बाय की बेल्व जीरो रכी तो एकस की वेलू कितनी आई 6 और जब बाय की फाдеसciendo दो रखी तो एकस की वैलु कितनी जीरो तो इस तरह से चानल हमें इसके पराफ्ट हुए है इसके बाद इस वाली जो जो दूसरी equation है हमारी उसके भी हम क्या करेंगे इस वाली के भी तीन हल प्राप्त करेंगे देखिए इसको मैं ऐसा नहीं बनाकर यहां पर direct लिख देता हूं यहां पर एक table बना लेता हूं मैं यह वाली और थोड़ा इसको compress कर लेता हूं मैं नेकि शोटा कर देता हूं और यह x है और यह कर देता यहां पर डेकता हूं कि यहांपर लिख दुछन दो है इसकोगी बरावर 12 यह संदो है2x-3y बरावर 12 है थो यह वाली एक внутри कि यहांपर लिख देता हूं यह जो माइनस का था उदर जाके क्या हो गया जुड़ गया तो अब हम सही डंग से ओब्जर्वेशन कर पा रहे हैं कि यह उदर जाके जुड़ गया और जो दो है उसका भाग लग जागा क्योंकि दो है xico को सेप्रेट करना है हमें या तो एक सेप्रेट कर लो सेप्रेट कर लो सेप्रेट कर करना है और up or by जा ङाएए वर ससीरा कि वेए या कि लिएगा एक रखता हूं यहां तो तीन हो जागा बारे में तीन दोंगे तो पंदरे में दोंगे से सब्सक्राइब कर दाएगा कि 71 में पार क्या रख देते हैं ज푼 उसक्यू रखते हैं तो purl ऐसी पिरकार में बारें दकाता हूं कितना एक लखोंगा तो नहीं हागा जीरो रह डिया दो रखोंगा थींदोनी चैना 12 खह थार है by की वैलू यदि कितनी रखोंगा दो तो又 कितना यगा भाई की वैलू दो रखोंगा तो एक बंडू न आप s इसी पिरकार कि हम यूरी 2 रखता हूं गेंश इंगे हैंट जाए यह बचेंगे इस पेरकार interrupt ॥ तो कितना चान से घाथ ही सब्सक्राया मुझे चलिए नहीं जबाक दिए रख़ा कितना थानरे किसे गैए तो बारा माइनस 6 हो जाएगा अपना बारे में से 6 जाएगे तो 6 बचेंगे तो 6 बटा 2 बरावर 3 आ जाएगा क्योंकि हमने जब माइनस 2 रखा है तो क्या आया है तीन आया है देख लीजिए अब हमने दोनों एक्वेशन की 3-3 वैलू प्राप्ट कर ली है अब हम इसका क्या ग्राप बना करके और लॉला नहीं है यह जो दो समिक्रण योम है क्या यह लाइन एक दूसरे को तो एक्जेक्ट नहीं होगा लेकिन मैं उसको एक्जेक्ट कर दूँगा इसे सेट करके क्योंकि यहां पर तो मैं बना रहा हूं इससे जब तुम ग्राफ पर बनाओगे दंसे तो वहां एक्क्यूरेट वेलु आएगी देखिए यहां पर मैं दो लाइन ड्रो करता हूं ऐसे यहां पर यह हो जाएगा इस तरह से यह एक लाइन हो गई है हमारी और एक लाइन हो जाएगी इसको कटते हुए जैसे मैं यहां से इस तरह एक लाइन बना देता हूं यह दो लाइन हो गई है हमारी अब देखिए यह हमारी एक्स वाली लाइन है एक होता है एक्स और दूसरा सेरा खाली बच जाता है तो उसे नाम देते हैं एक्स डेस क्योंकि लायन तो वह एक्स वाली है तो एक्स डेस इधर आगा इधर माइनस वाली संख्या आगे अभी मैं आपको लिख कर अच्छी तरह बता देता हूं कि यहां पर हो गया अपन का एक्स और यहां हो जाएगा कु प्रह आपस्ट टीट जर्व म cherry चैस्ट कह सकते हम एक्स अर वह एक्स और यह इसका ओरीजन पॉइंट है जिसको मूलवेंदो कहते हैं जहां कर इसके जो निरगश्ञ के दे हैं sécurрал। 0 होते हैं इन्हीं x,0 और x,y क्या हो जाएगा 0,0 तो यहां पर इसको हम O नाम दे देते हैं या पिर ऐसे ही रहने देते हैं अब हम इसमें बेलू पुट करने के लिए सबसे पहले हमें यह मालूम होना चाहिए कि जो first quadrant है second थर्ड है खोड़ते हैं इनमें किस तरह की और किस टैप की बेलूज को फुट किया जाएगा माइनस फिलस फिलस माइनस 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 तो हम आपको थोड़ा सा इसमें बता देते हैं कि हम यहां पर फिलस और फिलस वाली बेलूज को फुट करेंगे यानि कि इस जगह पर और इस जगह पर क्या एंगी दल फिलस्फ वाली आएंगी और यहां पर किसी भाउaltro आएगी यहांë पर आएगी ऐखी माइनस और फिलस यह पर माइनस और पिलस वाली यह फोड़ा बडा हनुरे ऑन क्योंकि जो लाइन आएंगी हमारी वो भी यहीं होके बुजर सकती है तो देखिए माइनस और पिलस यह हो जाएगा और यहां पर हो गारा माइनस- और यह पर हो जाएगा प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस-प्लस- जो तीन इसके हाल आएं समीकरण के इनको हम पुट करते हैं सबसे पहले और हमें कैसी रेखा प्राफट होती हम देखते हैं तो एक्स बाई यहनी तीन कोमा एक है तो पहले हम इस पर लिख लेते हैं तो यहां पर लेखते हैं एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ और मेगजि 3,4,5,6,7,8,9,10 इस तरह से हम इस में नम्मर पूट कर लेंगे इसके बाद इदर भी पूट करेंगे तो इदर किस के आएंगे इदर आ जाएंगे माइनस के इदर यद्य हम पूट करते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस तो जागा एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस लेकिन ये अंक किस के होंगे हमारे माइनस के किसी परकार इधर लेकेंगे की एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो और यह हो जाएंगे अपने 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह हो जाएगा 6, 7, 8, 9 तो इस तरह से हमने इसको इस पर अंको का नाम दे दिया है इस तानों पर यहांपर 1, 2, 3, 4, 1 से 9 तक हैं इधर भी ऐसे हैं और इधर माइनस वाले आ जाएंगे जैसे हम लिख देते हैं यहांपर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इस तरह से हमने अंकित कर दिया है यहांपर इन अंको को समान दूरी पर यह किस के होंगे माइनस के होंगे तो इस फिरकार हम देखते हैं कि अब हम वैलू पट करेंगे कि X की वैलू कितनी है 3 और Y की कितनी है 1 तो यह जाएगा 3,1 अब जो X की वैलू रखनी है हमें वह कहां रखेंगे इस वाली लाइन पर क्योंगी पॉजिटिव वैलू है तो X की वैलू 3 यहां हो जाएगी और Y की वैलू 1 इनकी Y की वैलू 1 किसमे प्लस में तो यह रही तो देखिए यहां से और यहां तक यानि करीबन यह है अपना यहां पर यहां पर है कितना 3,1 तो इसको लिखेंगे 3,1 और इसको नाम देदेंगे A बिंदू अब देखिए A हो गया इसके बाद है 6,0 यानि X की वैलू 6 है और Y की वैलू कितनी है 0 है तो यह यह यहां हो जाएगा क्योंकि Y की वैलू 0 है तो इसी लाइन पर आएगी यह हो जाएगा 6,0 इसको नाम देदेंगे B इसके बाद देदेंगे 0,2 यानि X की वैलू 0 है 0 यहां हो जाएगा और Y की वैलू 2 है प्लस में तो यह यहां हो जाएगा तो यह वाला पॉइंट होगा अपन का यह यह यहां हो जाएगा और Y की वैलू कितनी है दो है तो एक और एक दो यहां हो जाएगा तो यह कौन्छा होगा 0,2 0,2 हो गया है और यह हो गया C पॉइंट तो यह भी C पॉइंट इसके आगए है इस वाली लाइन के और जब हम इनको सीधे मिलाएंगे तो यह इस तरह से एक लाइन बनाएंगे स्टेट वाली हमारी यह लाइन बनेगी यहां से इसको थोड़ा नीचे लिख देते हैं 0,2 को 0,2 इधर हो गया इसका नाम हो गया C क्योंकि हमें जब यह लाइन मिलानी है तो हम इसे इस तरह से मिला देते हैं हमारी एक सीधी लाइन बनेगी इनको काड़ते हुए ऐसे यह हमारी एक सीधी लाइन बनेगी आप जब ग्राफ में बनाओगे तो एकदम सीधी लाइन आएगी तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह लाइन कितने पॉइंटों पर एक तो यह रहा है अपना और एक यह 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 तीन जो पॉइंट है A है B है और C है A है अपना 3,1 6,0 B है और C है 0,2 तो इस तरह से जो यह लाइन फ्राफ्ट हुई है रेखा यह अपनी X plus 3 by बरावर 6 वाली तो X plus 3 by बरावर 6 वाली एक लाइन हमने ड्रो कर ली है इसमें उसकी बेलू भी पुट करती है अब करते हैं यह वाली बेलू यह एक्स कमान 6 और Y कमान 0 है तो X कमान कितना है 6 यह रहा और Y कमान कितना है 0 तो यह सेम हो गया एक्स कमान 6 और Y कमान 0 तो यहां पर लिख देंगे 6,0 और यह बिंदू हो जागा A, B, C, D नाम दे देंगे इस बिंदू को और यह वाला बिंदू क्या है यह इसमें भी था औ इसके बाद हम देखते हैं कि 9,2 यानी 9, 9 किसका है एक्स का, 9 एक्स वाली लाइन पर है हमारा, ध्यान से देखिए, 9 इस पर आएगा यहां, तो 9 यहां आएगा, उदर है y कमान 2, तो 9 एक्स कमान है और भाई कमान 2 यहां पर आजागा, तो इन दोनों को मिलाएंगे, तो यहां पर यह आएगा, इस B को इधर लिख देते हैं, यह बिंदू B है, और जो इस कमान है, 9 और भाई कमान है, 2 तो यह दोनों यहां पर मिल जाएंगे, तो यह हो जाएगा कौन, यह ह एक्स की वैलू 3 है और य की वैलू माइनस 2 है लेकिन एक्स की वैलू 3 किसमें है पॉजिटिव है तो देखिए एक्स की वैलू 3 है तो 3 है और य की वैलू कितनी है माइनस 2 देखिए य की वैलू माइनस 2 है तो एक्स की वैलू 3 और यह माइनस 2 इन दोनों को यहां पर मिला ले यह संथाशने तो फिरकार्ट सेस्वारा मिलें एसें इस विरकृता हुआ जाएगा और जब यह इसविरकारच से काटे गा तो हम देखते हैं कि यह कहां पर मिल रही है दोनों लाइन जो मिलेंगी एक विंदू यह रहा एक विंदू यह रहा एक विंदू यह रहा यह वाली जो लाइन है यह वाली लाइन है टू एक्स टू एक्स माइनस थरी वाई वरावर बारा यह वाली जो लाइन है इस यहां यहां पर काड़ रही है छे कौमा जीरो पर वो ही इसका क्या होगा हल होगा तो हम कह सकते हैं कि इसका एद्थिये हल होगा क्योंकि जो रेखाए हैं वो एक दूसरे को पिर्तिचेद कर रही है और केसी हैं संगत हैं इसलिए हमें एदुतिय हल प्राप्त हुआ है एक्स वरावर हमें प्राप्त हुआ है छे और वाई वरावर प्राप्त हुआ है जीरो यही इसका आंसर है एक्स वरावर छे क्यों है क्योंकि एक्स वाली लाइन पर छे आ रहा है और कॉमन जहां पर यह ग्राफ द्वारा हल कर लिये हैं दोनों समीकरन योगमों की बेलू याद करके और हमने इसे फाइंड आउट कर लिया है इसे ध्यान से देखिए वीडियो नमर टू और एक्जामपल नमर टू है वो है आपके चैप्टर थरी का और जो चैप्टर थरी है वो है लेनियर एक्व समी करण योगम का हल नहीं है जब नहीं होता है जब इसे दोनों समीकरन योगम की जो रेखाएं है वह एक दूसरे को क्या एक दूसरे के समान तरु उगई तो उसका कोई हल नहीं होगा एक किया लोगा और एक दूसरे को पर ओवर लेपिंग यानि कि संपाती हो जाएंगी रेखाएं तो क्या होंगे परिमेत रूप से आने खाल होंगे और जब एक दूसरे को पिर्थी छेत करेंगी तो संपाती होंगी यानि कि एक दूसरे के ऊपर ओवर लेप करेंगी तो अपन-at बरावर बीबन अफन-b2 वराली कंडिशन बनेगी और जब शमांतर होंगी तो यह समीकरन योक मामें दिया हुआ है, यह समीकरन नमर एक है और यह समीकरन नमर दो है, यह इसे नाम देते हैं थे, एकक्विशन नमर एक और एकक्विशन नमर दो, अब हमें क्या करना है कि इस वाले समीकरण को हमें इस तरह का बनाने के लिए या और सरल बनाने के लिए हमें से पांच वटे तीन से मल्टिप्लाई कर देते हैं तो हम यहाँ पर लिख भी देते हैं कि समीकरण 2 को यह समीकरण 2 है तो यह हम लिखते हैं कि समीकरण 2 को किस से multiply करेंगे 5 अपन 3 से गुणा करने पर देखे हम समान संग्या से पूरे समीकरण को गुणा कर रहे है तो इस पर कोई फरक नहीं पड़ेगा समीकरण 2 को 5 वटे 3 से गुणा करने पर समीकरण 2 यह रहा है तो इसको हम 5 वटे 3 से क्या कर देंगे? गुणा कर देंगे तो देखेए गुणा कर दिया 2 upon यह 24 और इसको 5 से गुणा कर दिया यह बाई हो गया पिलस 3 वटे 5 इंटू पांच वटे तीन अब देखिए यह हमारा तीन से तीन कट गया है यहां बचा क्या पांच एक्स बच चुका है हमारा और यहां पर माइनस का चिन है और यहां पांच से पांच कट जाएगा यहां पर पांच से पांच हमारा कट जाएगा देखिए यहां पर पांच व करेंगे पांच वटे तीन से तो यहां पर थोड़ी यह श्चिक है यहां पर हम stunning इसे चो cambiar लेटेते हैं और क्या कर देते हैं सोड़12ंट प्रक्री करेंगे चोटे दंसे जब Face अधाइब से थिन से अच आठए आठ बार कट इसके बा 죄송fridhe इसके बाद 5x अब देख लीजे कि यह जो हमारा equation प्राफ्ट हुआ है same इसी जैसा है जैसा equation 1 है अब हम find out करते हैं इसका क्या बिस्तार इसका बिस्तार हम find out करते हैं जैसा कि हमने व्यापक रूप में पढ़ा है कि जैसे हम पढ़ेंगे a1 x plus b1 by plus c1 बरावर 0 और a2 x plus b2 by plus c2 बरावर 0 इसके द्वारा हम इसकी तुलना करेंगे ऐसे कि a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 तो हम देखते हैंगे यह किस रूप का प्राफ्ट होता है तो समिकरण एक में पांच है इसमें भी पांच है तो दोनों बरावर हैं तो सीधी सी बात है कि a1 upon a2 b1 upon b2 और c1 upon c2 यह तीनों हमारे क्या हैंगे बरावर आएंगे और जब तीनों इस तरह से हमारे बड़ावर वाली condition में होते हैं, ये तीनों, तो हमें क्या इस्थिती प्राप्त होती है? जब यमारे तीनों बड़ावर होंगे, तो जो रेखाएं हैं वो एक दूसरे के उपर संपाती होंगे य分享 मिनोंत हैं, ये बड़ावर ये ये बड़ावर येlot परिमेत रूप से परिमेत रूप से अनेख अपर्म जब हम इसी घाप पे गराफ परकत होगे हमें वह फेले वह लाइन से द्रोब की अहां पर एक्स और एकषए हम और रॉर यहां पर और भाइड़ह और स्पोइट आ जागा इस के बाद हम फिल स्वी as यहां और इदर माइनस वाली इस और अजय किया जाएगी फिर हम क्या हूआ करेंगे और क्या करेंगे और क्या करेंगे दोणों की सेम पुर्त करेंगे दूसरे कारें। तो हमारे अनत रूप से परिमित रूप से अनेक हल आ जाएंगे यह वा एक्जामपल टू इसके बाद देखते हैं अपन एक्जामपल जो थ्री है वो आपकी बुक्का है और दो चर वाले रेकिक समीकरन जो चैप्टर फर्स्ट जो चैप्टर थ्री है आपका वो चल रहा है चत्यथे देखिए चमपा एक सेल में चमपा एक लड़की है जो एक सेल में कुछ खरीदने जाती है तो देखिए चमपा एक सेल में कुछ पैंट और इसक्रठ खरीदने गई जब उसकी सहलियों उन्हे पूचा की फिरतेग के कित्ने नग खरीदे अर्थात उसकी सहलियों ने उससे पूछा कि कितने paint खरीदे और कितनी skirt खरीदी तो उसका जवाब देखिए उसने जो जवाब है वो इंडिया इरेक्ट ली दिया है यानि साफ साफ में बता कर एक equation के रूप में बताया है इससे एक equation बनेगी तो उसने बताया है कि उसने उतर दिया कि skirt की सेंख्या खरीदी गई पेंटो की सेंख्या की दोगनी से दो कम है क्या होता है कि skirt की सेंख्या है जो उसने skirt खरीदी है उनकी सेंख्या पेंटो की सेंख्या की दोगनी से दो कम है और इसकर्ट की जो संक्या है वो खरी दी गई पेंटो की संक्या की चार गुनी से भी चार कम है दोनों का अंसर बता दिया उसने उसने बता दिया कि इसकर्ट की संक्या इतनी है और जो इसकर्ट की संक्या है वो पेंटो की संक्या की चार गुनी से चार कम है और इधर दो गुनी से दो कम है तो हम मान लेते हैं कि जो skirt की संक्या है वो X है और जो panto की संक्या है वो Y है तो देखिए माना की हम यहाँ पर इसका जब answer लखते हैं solution तो हम मान लेते हैं कि माना skirt जो skirt की संक्या है skirt की संक्या को हम क्या मान लेते हैं X एक्स के रूप में और जो पेंट की संख्या है यानि पेंटो की संख्या है पेंटो की संख्या उसे हम मान लेते हैं बाई के रूप में तो देखिए हमने माना है कि Skart की सेंज्चिया को हम क्या नाम दे रहें X यानि X IsकART खरी दिया है उसने और PANT की सेंज्चिया को क्या नाम दे रहें Y यानिकि Y उसने PANT खरी दे रहें तो यहाँ पर देखिए आइनी कि इससे हम एक एक एक्विशन बनाते है इसकर्ट की संख्या यहीं कि इसकर्ट की संख्या मतलब एक्स की संख्या तो हम यहां लिख देते हैं कि एक्स की संख्या एक्स बरावर हमने यहां से देखकर लिख रहे हैं इसकर्ट की संख्या और इसकर्ट की संख्या कि दो गुनी से कितनी गुनी से दो गुनी से दो कम है मतलब खरी दी गई जो इसकर्ट की संक्या है वो उसने कितनी खरी दी पेंटो की संक्या की दो गुनी से दो कम यानि दो गुनी दो गुना हो गया पेंटो का दो गुना हो गया और इससे दो कम यह हो गया इतनी उसने खरी इसके बाद हम देखते हैं कि दूसरी जो equation है हमारी वो किस फिरकार बनती है तो देखिए दूसरी जो equation बनेगी वो बनेगी कि इसकार्ट की संक्या खरीदी गई पैंटों की संक्या की चार गुनी से भी चार कमें फिर वही बारा सवाल हैगी एक्स बड़ाबर चार गुनी से भी क्या कमें चार कमें यह हमारी दो equation बन जाती है एक्स बड़ाबर 2y-2 और एक्स बड़ाबर 4y-4 तो हमारे दो क्या मन जाते हैं समीकर्ण यूग मन जाते हैं अब हम देखते हैं कि इनके हम हल याद करेंगे दो दो हल याद करके हम बताएंगे कि पैंट और इसकर्ट की संक्या कितनी है अब हमें यह बताना है कि उसने कितने पैंट खरीदे और कितने इसकर्ट खरीदे इसके आपर हम क्या करते हैं कि इनके दो-दो हल याद करते हैं तो इनके दो-दो हल याद करने के लिए हम कैसे याद करते हैं देखियो यहाँ पर हम इसे इदर लेख लगते हैं x residence 4y इसे थोड़ा कम जगे में हम लिखेंगे यह हो जागा x एक था हमारा एक्स बरावर फॉर वाई माइनस फॉर इस तरह से था तो इसके जब हम तीन वैलू दो वैलू याद करेंगे तो हम करेंगे कि यहां पर एक्स लिख देंगे और यहां पर वाई लिख देंगे और हम ऐसे तीन अ कॉलम बना लगे क्योंकि हमें इसकी कितनी वैलू याद करनीए तीन एक यह हो गया और एक यहां पर हो जाएगा एक दो तीन और इसी तरह से इसका भी हम बना लेंगे यहां पर ऐसा X और Y दो value याद करें या तीन याद करें answer बही आएगा चलो दो याद कर लेते हैं ठीक है दो दो value हम इनकी याद कर लेते हैं क्योंकि हमारा answer दो से ही आ जाएगा देखिए यदि मैं यहाँ पर क्या करूँगा Y की जगे एक रखूँगा तो Y की जगे एक रख दिया तो 2 को एक से गुणा करेंगे और 2 में से 2 जागा तो 0 बचेगा तो X बरावर 0 आ गया यदि मैं Y की जगे 0 रख देता हूँ 0 रख दिया X की जगे कितना आगा फिर 2 यह 0 से 2 गुणा होगा 0 हो जागा और जब 0 में से माइनस दो जागा तो माइनस दो ही बचेगा अब इधार देखिए इधार भी हमें 2 वैलू याद करनी है कि यह कितना है 4 Y माइनस 4 तो Y की जगे एक रखूँगा तो 4 और एक 4 4 में 4 गया 0 आ गया इसी पिरकार Y की जगे में 0 रखूँगा तो 4 इंटू 0 करेंगे तो 0 आ जाएगा Y की जगे 0 रखूँगा तो यह माइनस 4 आ जाएगा अब जो यह वैलू आई है यह इस समी करन के दो हल हमने प्राप्ट किये हैं इन हलो को हम ग्राफ पर दर्साएंगे और वहाँ से पता लगाएंगे क्योंकि हम पढ़ रहे हैं ग्राप्य विदी द्वारा समी करन का हल तो ग्राप्य विदी से हम बताएंगे कि चमपा ने कितनी skirt और कितनी paint खरीदे तो यहाँ पर हम ग्राप बनाने के लिए यहाँ पर एक line ड्रो करते हैं इस फिरकार की यहाँ पर एक ऐसी line ड्रो कर लेते हम यह इसके बाद इसको cross करती हुई यह line हमारी यह हो जाती है और इस फिरकार हमारा यह बन जाता है यहाँ पर x और यहाँ पर x डेस यहाँ पर y और यहाँ पर y डेस और यहाँ पर यह ओविंदू हमारा हो जाता है यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, इसे परकार एक, दो, तीन, चार, पाँच, इधर एक, दो, तीन, चार, पाँच, इधर भी एक, दो, तीन, चार, पाँच, हम इस पर अंकित कर देते हैं जहां दीजिएगा इधर आगा एक दो तीन चार पांच इधर आगा एक दो तीन चार पांच लेकिन यहां क्या आगा माइनस वाले यहां पर आएंगे किसके मान यह एक्स के मान है माइनस वाले और इधर आएंगे माइनस वाले किसके इधर आजाएंगे वाई के क्योंकि यह वाली लाइन वाई किया तो यहां पर एक दो तीन चार पांच किसके माइनस के यह वाली वैल्यू है और यहां औरीजिन पॉइंट है जीरो कॉमा जीरो अब देखिए अब हम इस पर वैलू पुट करते हैं कि जीरो कॉमा एक क्योंकि सबसे पहले हम एक्स की वैलू लेते हैं तो इसे जीरो कॉमा एक बोलेंगे एक्स की वैलू जीरो तो एक्स की वैलू जीरो यहां पर है और बाई की वैलू एक वैलू एक खांपर है यह रही तो इसका जो पॉइंट होगा वो खांपर होगा यहां पर जीरो कॉमा एक तो हम यहां पर लिख देते हैं ऐसे और यह हम यह देखिए यह मूल विंदू है इसके बाद हम देखते हैं कि यहां पर है माइनस 2, 0 x की वैलू माइनस 2 है so x वाली यह लाएन है माइनस इदा रहे तो माइनस 2 और य की वैलू कितनी है 0 तो य की वैलू यहां पर आ जायेगा यही आ जाया माइनस दो कॉमा जीरो और ये बिन्दो होगा कुन सा? बी अब देखिए एक या आ गया? एक या आ गया अब दो आ गए अब इन दोनों पर एक लाइन ड्रो कर देते हैं जैसे हम लाइन ड्रो करेंगे तो हमारी लाइन कुछ इस तरह से जाएगी इन दोनों को करती हुई ऐसी ये लाइन हमारी है अब देखिए जो लाइन है वो कौन सी है? ये लाइन है एकस बरावर टू बाई माइनस टू इसके बाद हम देखते हैं कि एकस बरावर ये जो इस वाली एक्वेशन है इसकी जो हमने हाल आती हैं उनको हम रखते हैं तो X बाइब एक वर गया तो यही पर तो इसको भी लिख देते हैं और यहंसे संकित से बता देते हैं कि यह रहा है 0,1 और इसको नाम दे देते हैं ABC नाम दे दिया, इसको इसके बाद हम देखते हैं कि mineտस 4,0 यह एक्स कमांड mineis 4 है सब्सक्रेंट रहा और y कमांड कितना है सब्सक्रूइब theo необход एक बिटू हमारा यहां हो जाएगा जब हमारा 1 यहां हो जाएगा और एक यहां हो गया तो हम इन दोनों को क्या करेंगे मिला देंगे जब हम इन दोनों को मिलाएंगे तो ये एक दूसरे को काटते हुए जाएंगे किसको किसको और इसको हम नाम भी दे देते हैं कि ये हमारा बिंदू है माइनस 4 काऊमा 0 जिसका नाम है बिंदू B ये वाला बिंदू है अब देखिए जब हम इन दोनों को मिलाते हैं तो ये इस तरह से मिल जाते हैं इस तरह से ये मिल जाते हैं और ये वाली लाइन होती है उपनी कौन सी X ब्राभर 4 बाई माइनस 4 ये वाली लाइन है और ये ये वाली लाइन है तो देखिए यहाँ पर 0,1 पर मिल रहे हैं यानि 0 जीरो कमा एक और जीरो किस पर आ रहा है बाई पर और बाई कोन है पेंटो की संख्या यानि उसने पेंटो की संख्या कितनी आएगी हमने इस कर्ट की संख्या क्या मानी थी एक्स और पेंटो की संख्या क्या मानी थी बाई तो हमारा बाई तो कितना रहा है एक आ रहा है और ए जीरो किसका मायना है एक्स का और एक्स हमने क्या मायना है इसकर्ट इसका मतलब उसने एक भी सकर्ट नहीं खरीदी तो आप यहां पर लिखेंगे कि इसकर्ट की संख्या मतला कितनी skirt खरीदी उसने चमपन है तो उसने 60 नहीं खरीदी जीडी मैंने skirt करीदी है उसने कुछ नहीं खरीदा उसने सिर्फ ऐसे पहेल्य के रूप में बताया कि 2 गुणी दो कम है, चार कुनी से चार कम है लेकन उसने एक भी कट्ट नहीं खरी दी और उसने पेंट कितने खरी दे lifetime एक, इसने पेंट करी था उसने उना घुमा फिरा के आपको को बटााके आप गूता ही नहीं भाई, उसने कि सेंग्या एक्स माना है इस वाली लाइन को माना है तो इस वाली लाइन पर तो क्या रहा है यहां से जीरो आ रहा है तो उसने इस कर्ट कितनी खरीदी एक भी नहीं खरीदी और पेंट कितने खरीदे एक पेंट खरीदा उसकी सहेलियों को अब पता लग गया है कि उसने एक भी स्कट नहीं खरीदी उसने एक पेंट खरीदा था इस तरह से हमने completely पता लगा लिया है कि किस तरीके से हम एक दिये हुए कोस्टिन को हम उसे ग्राफिय विदी से हल करके उसका आंसर याद करेंगे तो यह तो है ग्राफिकल मेंथड और ग्राफिकल मेंथड के द्वारा हमने फाइंड आउट किया है कि इसकर्ट और पेंटो की सेंग्या कितनी है इसे ज्यान से देखिए इसे ज्यान से देखिए और completely अच्छी तरह से जब दिये